हेलो फ्रेंट तो आज मैं आपको ऐसी ना सिर्फ विजिट करवाने वला हूँ जहां पर आपको टेरा कोट से बने हुई बहुत सारी चीज़े देखने को मिलने वाली है इनके पास में जो कुछ भी एवेलेबल है वन बाई वन सबी में आपको शो करने वालो सो एंटक वीडियो पे बने रही है आज के हमारे इस वीडियो में जो भी प्राइज मेंशन किया है वो ही प्राइज में आपको मिलेगा बस आपको मेंशन करना है कि हमारा वीडियो देख के आप उनके शॉप में गए हो इनके पास में आपको प्लांस का भी कलेक्शन देखने को मिल जाता है जिसमें सेमी इंडो प्लांस है, कैक्टस प्लांस है, सकुलन प्लांस है और सकुलन प्लांस का जो प्राइज स्टार्ट होता है वो जस्ट फॉर्म 80 रुपीज इनके पास में आपको indoor plants का भी collection देखने को मिल जाता है जो की आप reasonable price में यहां से buy कर सकते हो इनके पास में आपको flowering plants का भी collection देखने को मिल जाता है जो की बहुत सारे different varieties में इनके पास में available है आप buy कर सकते हो यहां से इनके पास में आपको outdoor plants का भी collection देखने को मिल जाता है So almost all the plants की varieties आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है So terracotta items के साथ आप यहाँ से plants भी buy कर सकते हो प्रेलिये तो terracotta से बने हुए चीज़ों के price देखते हैं यह completely terracotta से बना हुआ है आप यहाँ से buy कर सकते हो just from 60 rupees इसमें भी इनके पास में बहुत सारी different varieties है जो के आप देख सकते हो यह terracotta से बना हुए श्री गिनेश आप यहाँ से 70 rupees में buy कर सकते हो terracotta से बना हुआ elephant आप 60 rupees में buy कर सकते हो ये जो टोटाइज है ये भी आप 60 रुपीज में बाई कर सकते हो ये टेराकोटे से बना हुआ होर्स है ये आप बाई कर सकते हो just in 60 रुपीज उसी के साथ में इनके पास में टेराकोटे से बना हुआ elephant भी है जो कि आप बाई कर सकते हो 60 रुपीज से इनके पास में गुल्लक भी अवेलेबल है जो कि आप बाय कर सकते हो just from 25 रूपीज इसमें भी आपको बहुत सारे different colors देखने को मिल जाते हैं इनके पास में इनके पास में मिट्टी से बने हुए गुल्लक भी है जो कि आप बाय कर सकते हो just from 10 रूपीज ये वाला item आप बाय कर सकते हो just from 40 रूपीज राकोटा से बने हुए lamb भी है इनके पास में जो कि आप बाय कर सकते हो just from 65 रूपीज सबसे छोटा वाला जो है आप बाय कर सकते हो 65 रूपीज में इसमें भी बहुत सारे different sizes है इनके पास में जो कि आप buy कर सकते हो different price में अगर garden है तो garden में as a decoration purpose भी आप इसको use कर सकते हो उसी के साथ में अभी दिवाली आ रही है तो दिवाली में आप as a आकाश दिया करके भी इसका use कर सकते हो यह देखें another type of terracotta lamp जो कि आप buy कर सकते हो 100 rupees में यह अच्छा का सब बड़ा है size में इस दिवाली में plastic का आकाश दिया use करने से तो कई बेटर है कि आप terracotta का lamp use कीजिए इससे हमारे दो purpose all होगे एक तो पहला कि हमें plastic का use कम करना है उसी के साथ में हमारे जो कुछ कुमबर लोग है उनको भी जादा से जादा contact मिलेगा तो थोड़ा सा सोचिए और करिए जो आपको correct लगता है another lamp जो कि आपको इनके पास में different colors में देखने को मिल जाता है देख सकते हैं आप दिखने में यह बहुत ही unique दिख रहा है इनके पास में आपको उरली भी मिल जाती है जिसका price स्टार्ट होता है just from 60 रूपीज इसमें भी बहुत सारी different varieties आपको इनके पास में देखने को मिल जाती है उसी के साथ में बहुत सारी different sizes में भी आपको इनके पास में मिल जाएगी उरली का use आप बहुत सारी different ways में कर सकते हो आप as a decoration purpose के लिए यूज कर सकते हो बगवान के पास रखने के लिए यूज कर सकते हो इसमें पानी डालके आप flower डाल सकते हो टेरोकाटा से बने हुई उरली इनके पास में भूती कम प्राइज में आपको मिल जी है अगर आप online search करते हो तो आपको बहुत जादा प्राइज पे करना पड़ेगा सेम उरली के लिए मेरा suggestion यह है कि आप टेरोकाटे के items यहां से बाई केजिए इनके पास में colorful उरली भी है यह देखिए I hope कि इनके पास का उरली का collection आपको पसंद आया होगा यह clay से बने हुए यह आपको मिलेगा 20 रुपीज में और यह आपको मिलेगा 30 रुपीज में इनके पास में आपको दिये का भी collection देखिए को मिल जाता है जो कि एक रुपे में एक यहां से बाई कर सकते हो दिये के तो बहुत सरी different varieties इनके पास में one by one सभी मैं आपको show करता हूँ यह देखिए जो कि एक रुपे में टेर्यागाड़ा से बने हुए pots भी इनके पास में जो कि आप decoration purpose के लिए use कर सकते हो उसी साथ में इसमें plants भी आप लगा सकते हो ceramic का pot आपको मिल जाता है 30 रुपीज में इसमें भी different colors है और यह वला जो ceramic का pot है आपको मिल जाता है just in 50 रुपीज दिखने में बहुत ही प्यारा सा collection है इसमें इनके पास में और भी बहुत सारी different variety दे ceramic pot में इनके पास में जो भी आपको पसंद आता है आप वो यहाँ से बाई कर सकते हो यह इनका ceramic pot का collection है आप देख सकते हो subscribe आवर चैनल so you can see आवर अपकमिंग वीडियो पैरोट भी इनके पास में जो कि आप बाई कर सकते हों 40 रुपीज में एक और भी बहुत सारा collection है इनके पास में यह देखिए इनके पास में आपको animal shape में बड़े size में टेरा गडगा बहुत ही प्यारा सा collection देखने को मिल जाता है जो कि आप आपके घर के अंदर otherwise अगर आपका garden है तो वहाँ पे decoration purpose के लिए बहुती perfectly use कर सकते हो बड़े size में बहुत सारे different animals भी इनके पास में मिल जाते है बड़े size में और भी बहुत सारे different varieties है इनके पास में टेरा कड़ा से बने हुए tables भी इनके पास में जो कि different designs में available है one by one सभी show करता हूँ मैं आपको इनके पास में आपको colorful tables भी मिल जाएगे टेरा कड़ा से बने हुए है यह वाला specially में आपको दिखा रहा हूँ क्यूंकि home decoration purpose के लिए आप इसको perfectly use कर सकते हो टेरा कड़ा से बने हुए house भी है इनके पास में not only टेरा कड़ा अटम्स not only ceramic pot इनके पास में flowering plant का भी कुछ बहुत ही प्यारा सा collection है तो one by one मैं आपको सभी show कर रहा हूँ देख लीजिए क्या है क्या हूँ दो टेरा के लिएव वड्ड़र चर्पेंग क्या है क्या हूँ यह चेम्बूर पोली स्टेशन है चेम्बूर पोली स्टेशन से जस्ट अपोजिट में यह नर्सरी है इस नर्सरी के नाम है सत्य नर्सरी अगर मैप में आपको सर्च करना है तो चेम्बूर पोली स्टेशन सर्च कीजिए और उसके अपोजिट में आपको यह नर्सरी मिल जाएगी यह जो नर्सरी है तालाब के ज़स साइड में है यह तालाब का नाम है तीन तालाब इसके ज़स साइड में यह नर्सरी अविलेबल है आप देख सकते हो Google पे search किजिए तीन तालाब करके और उसको follow करते हुए आईए तो तीन तालाब के just side में आपको ये nursery मिलेगी I hope friends की आज का हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा अच्छा लगा तो like किजिए, share किजिए बाकि लोगों को भी पता चले इस nursery के बारे में Mumbai में हमें बहुती कम Terracotta का collection देखने को मिलता है अगर हमें कुछ collection देखने को भी मिल जाता है तो उसका price बहुत जादा होता है उसी वज़े से मैंने आज का ये वीडियो आपके साथ में share किया है I hope कि आपको पसंद आया ही होगा अगर आप लोगों को address related कुछ भी query आती है तो आप directly उनसे contact कर सकते हो nursery वालों का मैंने number आपके साथ में share कर दिया है ये सत्या nursery का address है अगर यहां का कुछ भी आपको पसंद आया और आपको buy करना है तो देगए address पर आप उनको visit कर सकते हो अगर आपको कुछ query है तो mobile number पर contact कर सकते हो उपर में जो circle दिया उस पर क्लिक किजिए और fishes and plants चैनल को subscribe किजिए तो friends ऐसे ही कुछ नए ने वीडियो देखने के लिए देखते रहे है fishes and plants